नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। साथियों, 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आज़ाद हुआ था। हमने अंग्रेज़ों की गुलामी से मुक्ति पाई। 75 वर्ष बाद आज हम अपने देश में 15 अगस्त को एक ऐसा त्यौहार के रूप में मनाने जा रहे हैं जिसको देख के पूरा विश्व दंग रह जाएगा। जी हाँ, 13 अगस्त से लेके 15 अगस्त तक हम अपने झंडे के सम्मान को लेके इतना अच्छा प्रदर्शन भारत में हो रहा है, झंडे को लेके, झंडे के सम्मान को लेके। आज मैं इसी विषय में आप लोगों से कुछ बात करना चाहता हूं, कुछ अपने विचार जो हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि हम अपने झंडे से, अपने तिरंगे से जितना प्यार करते हैं, इसको जितना सम्मान देते हैं, जितने सम्मान के साथ हम अपने झंडे को फहराते हैं, झंडारोहण करते हैं, हमें उतने ही सम्मान के साथ, हमें इस नियमों के साथ इस झंडे को उतारना भी होता है। हमें ऐसी कोई गलती नहीं करनी है जिस गलती की वजह से हम तिरंगे का कहीं अपमान कर दें, हमारे तिरंगे का कहीं अपमान हो जाए। तो इससे पहले मैं आपको कुछ इसके नियम हैं जिनके बारे में अवगत करा देता हूं, बाकी सब जानते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि जाने और अनजाने में कुछ गलतियां हो जाती हैं जिसकी वजह से हम तिरंगे का अपमान कर देते हैं, और अपमान करते हैं तो हमारे देश की गरिमा, हमारे देश की साख पे बहुत बड़ी ठेस पहुंचती है। कई बार क्या होता है कि हम झंडारोहण करते हैं तो हम कई बार गलती कर देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं कि उसका हरा रंग ऊपर चला जाता है और केसरिया रंग नीचे आ जाता है। केसरिया रंग हमेशा ऊपर होना चाहिए, हरा रंग हमेशा नीचे रहना चाहिए, सफ़ेद रंग हमेशा बीच में रहता है। केसरिया रंग जो होता है ये हमारे साहस और बलिदान, ये हमारी आस्था का प्रतीक है। केसरिया रंग जो है वो अगर हम इसको अगर दूसरी भाषा में लेके जाएं तो ये इसको एक पगड़ी का रूप दिया गया है। देखिए, हमारे देश में पूर्वज जो थे, हमारे जो पूर्वज थे वो सर पे पगड़ी पहना करते थे और पगड़ी को हमेशा सम्मान देते थे और पगड़ी हमेशा सर पे ही सज के रहती थी। इसलिए केसरिया रंग जो है वो एक पगड़ी है, ये एक पगड़ी का रंग है जिसका सम्मान हमें करना चाहिए और हम करते हैं और हमें करते रहना चाहिए। इसलिए केसरिया रंग को हमेशा हमेशा झंडे में ऊपर रखा जाता है, उसके नीचे सफ़ेद रंग होता है, इसके नीचे हरा रंग होता है। केसरिया रंग साहस और बलिदान को प्रदर्शित करता है। सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है। हरा रंग हमारी धरती की हरी भरी धरती है, इसकी अंगड़ाई है। ये कृषि प्रधान देश है, यहाँ पे हरे रंग को कृषि के कृषि की इसकी भाषा में इसको बोला गया है, तो ये कृषि प्रधान देश है, इसलिए हरे रंग को भी इतना ही महत्व दिया गया है। तीनों रंग से बन के हमारा जो ये tiranga जो बना है, ये तीन रंग से बना हुआ है, तीनों का अलग अलग महत्व है। इसके बीच में अशोक चक्र है, इसके बीच में अशोक चक्र है, इसमें चौबीस तिलियां हैं। चौबीस तिलियों को भी चौबीस तिलियों का भी एक अलग अलग महत्व होता है, जो अलग अलग महत्वों को प्रदर्शित करती हैं, जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूं कि अशोक चक्र में चौबीस तिलियां होती हैं, जिसके संदेश अलग अलग हैं लेकिन विचार एक ही हैं, जिसमें प्रेम, सद्भावना, नैतिकता, भाईचारा, एकता, कमजोर की मदद, सुरक्षा, सहयोग और देश प्रेम की भावना अंतर्निहित हो। अशोक चक्र सारनाथ वाराणसी स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। ये स्तंभ सम्राट अशोक के समय उसके धम्म नैतिकता के नियम के प्रचार के लिए बनाया गया था। ये एक बहुत बड़ी बात है जिसको हम जानते हैं और बहुत से लोग नहीं जानते हैं। इस सारी चीज़ों से मिलके ये हमारा tiranga बना है, इसलिए हम आज इस तिरंगे को इतना प्यार करते हैं, इस तिरंगे का इतना सम्मान करते हैं कि सम्मान के साथ सम्मान के साथ इस तिरंगे को फहराएं और सम्मान के साथ ही जैसे ही इसका समापन हो, सम्मान के साथ हम इस तिरंगे को उतारें और उतारते वक्त हर प्रकार की सावधानी बरतें और उतारने के बाद अपने राष्ट्रध्वज को हमें समेट कर बक्सा या संदूक या अलमारी में समेट के रखना चाहिए, ताकि भविष्य में हम दोबारा इस झंडे को सम्मान दें तो बाकायदा सम्मान के साथ हम उसको निकालें और फिर से हम इसका सम्मान करें। बहुत बार गलतियां होती हैं, ऐसे कोई भी इस कपड़े का कोई वस्त्र नहीं बनाए जो यूज एंड थ्रो। कई बार क्या होता है कि लोग जोश में आ जाते हैं, कपड़े बना लेते हैं, टोपी बना लेते हैं, क्या-क्या बना लेते हैं। ऐसा कुछ नहीं बनाना चाहिए। ये राष्ट्रीय ध्वज है, ये हमारा सम्मान है, हमें इसको तिरंगे झंडे तिरंगे झंडे को tiranga झंडा ही रखना चाहिए। इसको किसी भी ऐसी चीज़ के साथ कैरी बैग से इसका कैरी बैग के ऊपर इसका फ़ोटो नहीं होना चाहिए, कपड़ों के ऊपर इसका फ़ोटो नहीं होना चाहिए, टोपी पे इसका फ़ोटो, टोपी पे इसका ये इस कपड़े का यूज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो हम उतार के फेंक देते हैं। मैं ये वीडियो भी आप लो, आप लोगों को ये वीडियो मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि आज हम तेरह तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक इस झंडे का जितना सम्मान कर रहे हैं, इस झंडे के इस झंडे के लेके हम इतनी खुशी जाहिर कर रहे हैं, इस झंडे को लेके हम इतना जो माहौल बना रहे हैं, ये बहुत ही बड़ी बात है। लेकिन इसके साथ साथ सोलह तारीख को हमें इतने ही सम्मान के साथ इस झंडे को उतारकर हमें सुरक्षित स्थान पर रखना है, न कि हमें कहीं फेंक देना है।
जितने भी भारतवासी हैं, जितने भी मेरे देशवासी हैं, जितने भी देश प्रेमी हैं, उन सब से मेरी हाथ जोड़ के विनती है कि 16 तारीख को कहीं पे भी हमारे झंडे का कहीं पे भी अपमान नहीं होना चाहिए और सम्मान के साथ हमें इसको बक्सा में समेट के रखना है। यही इसका सम्मान है। किसी को इसको कूड़े कचरे में नहीं फेंकना है। अगर कोई भी गलती अगर कर देगा तो आपको पता है कि कुछ ऐसे भी तत्व हैं जो हमारे फुटेज उठाकर हमें बदनाम कर सकते हैं। गलती कोई करेगा, ये बदनामी किसी के नाम आ जाएगी। इसलिए इस प्रकार की कोई गलती हमें नहीं करनी है कि हमें झंडे के प्रति इसका अपमान हो जाए। इसका अपमान हमें नहीं करना है। तो हमें संकल्प लेना है और हमें इस चीज़ को एकदम पूरा समझना है कि हमें झंडे को उतने ही सम्मान के साथ फहराना है, ध्वजारोहण करना है और उतने ही सम्मान के साथ जब इसका समय पूरा हो जाए तो इतने ही सम्मान के साथ हमें उसको उतार के, उसको समेट के हमें बक्सा में रखना है। हमें कोई ऐसा कपड़ा, ऐसी कोई वस्तु, ऐसी कोई चीज़ यूज़ नहीं करनी है जिसको लेके हमारे झंडे का अपमान हो। ये अपमान हम सहन नहीं करेंगे। हमें ऐसी कोई चीज़ें देखने को ना मिले कि हमारा झंडा जो है वो कहीं कचरे में पड़ा है, कहीं सड़क पे पड़ा है, कहीं डस्टबिन में पड़ा है, कहीं ऐसी जगह पड़ा है। ऐसा किसी को कुछ भी नहीं करना है। हमें सिर्फ झंडे का सम्मान करना है और झंडे को सम्मान के साथ समेट के रखना है। जय हिंद, जय भारत, राम राम।